सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी की संयुक्त सचिव प्रीति सिंह ने बताया कि अगर पुलिस किसी को गैरकानूनी तरीके से गिरफ्तार करती है तो यह न सीआरपीसी का उल्लंघन है, बल्कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 20, 21 और 22 में दिए गए मौलिक अधिकारों के भी खिलाफ है। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर पीड़ित पक्ष संविधान के आर्टिकल 32 के तहत सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। पुलिस किसी को मनमर्जी तरीके से गिरफ्तार नहीं कर सकती। उसे गिरफ्तारी के लिए पूरी कानूनी प्रक्रिया अपनानी होती है, वरना गिरफ्तारी गैरकानूनी मानी जाती है, जिसमें पुलिस पर एक्शन भी लिया जा सकता है। सीनियर एडवोकेट प्रीति सिंह के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने डीके बसु बनाम पश्चिम बंगाल राज्य और योगेंद्र सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में पुलिस गिरफ्तारी से संबंधित कानूनों का विस्तार से वर्णन किया है, जो कि इस प्रकार से है, जिसमें नंबर एक है सीआरपीसी की धारा पचास एक के तहत पुलिस को गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को गिरफ्तारी का कारण बताना होगा। दूसरा है किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने वाले पुलिस अधिकारी को वर्दी में होना चाहिए और उसकी नेम प्लेट में उसका नाम साफ साफ लिखा होना चाहिए। तीसरा है सीआरपीसी की धारा इकतालीस बी के मुताबिक पुलिस को अरेस्ट मेमो तैयार करना होगा, जिसमें गिरफ्तार करने वाले पुलिस अधिकारी की रैंक, गिरफ्तार करने का टाइम और पुलिस अधिकारी के अतिरिक्त प्रत्यक्षदर्शी के हस्ताक्षर होंगे। नंबर चार पे है अरेस्ट मेमो में गिरफ्तार किए गए व्यक्ति से भी हस्ताक्षर करवाना होगा। नंबर पाँच पे है सीआरपीसी की धारा पचास ए के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को अधिकार होगा कि वह अपनी गिरफ्तारी की जानकारी अपने परिवार या रिश्तेदार को दे सके। अगर गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को इस कानून के बारे में जानकारी नहीं है तो पुलिस अधिकारी को खुद इसकी जानकारी उसके परिवार वालों को देनी होगी। नंबर छः पे है सीआरपीसी की धारा चौवन में कहा गया है कि अगर गिरफ्तार किया गया व्यक्ति मेडिकल जांच कराने की मांग करता है तो पुलिस उसकी मेडिकल जांच करवाएगी। मेडिकल जांच करवाने से यह फ़ायदा होता है कि अगर आपके शरीर में कोई चोट नहीं है तो मेडिकल जांच में इसकी पुष्टि हो जाएगी और यदि इसके बाद पुलिस कस्टडी में रहने के दौरान आपके शरीर में कोई चोट के निशान मिलते हैं तो पुलिस के खिलाफ आपके पास पक्का सबूत होगा। मेडिकल जांच होने के बाद आमतौर पर पुलिस भी गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के साथ मारपीट नहीं कर सकती। नंबर सात पे है कानून के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की हर 48 घंटे के अंदर मेडिकल जांच होनी चाहिए। नंबर आठ पे है सीआरपीसी की धारा सत्तावन के तहत पुलिस किसी व्यक्ति को 24 घंटे से ज़्यादा हिरासत में नहीं ले सकती। अगर पुलिस किसी को 24 घंटे से ज़्यादा हिरासत में रखना चाहती है तो उसको सीआरपीसी की धारा छप्पन के तहत मजिस्ट्रेट से इजाज़त लेनी होगी और मजिस्ट्रेट इस संबंध में इजाज़त देने का कारण भी बताएगा।
नंबर नौ पे है सीआरपीसी की धारा इकतालीस डी के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को यह अधिकार होगा कि वह पुलिस जांच के दौरान कभी भी अपने वकील से मिल सकता है, साथ ही वह अपने वकील और परिजनों से बातचीत कर सकता है। नंबर दस पर है, अगर गिरफ्तार किया गया व्यक्ति गरीब है और उसके पास पैसे नहीं है तो उसको मुफ्त में कानूनी मदद दी जाएगी, यानी उसको फ्री में वकील कराया जाएगा। सीआरपीसी की धारा 46 के मुताबिक महिला को सिर्फ महिला पुलिसकर्मी ही गिरफ्तार करेगी, किसी भी महिला को पुरुष पुलिसकर्मी गिरफ्तार नहीं कर सकेगा। नंबर बारह पे है सीआरपीसी की धारा पचपन एक के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्थ्य का ख्याल पुलिस को रखना होगा। सीनियर एडवोकेट प्रीति सिंह का कहना है कि अगर किसी भी कानून का पुलिस पालन नहीं करती तो उसकी गिरफ्तारी गैरकानूनी होगी और इसके लिए पुलिस के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। धन्यवाद। जय हिंद।